स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam ki बात पर। आज है 9 Aprail 2021 और आज हम पढ़ने वाले हैं 9 Aprail 2021 से जुड़े Current affair के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही इन क्वेश्चन से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। साथ ही आज के वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट होगा जिसमें कुल दो प्रश्न होंगे। आप सभी को इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको आपको नोट कर लेना है और उन्हें याद भी करना है, आपके आने वाले Exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपको हमारे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगते हैं तो आप हमारे TELEGRAM चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। वहाँ पर भी डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपके आने वाले Exam के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के कारण किस देश ने भारतीय यात्रियों पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी है? तो आपको याद रखना है न्यूजीलैंड जो देश है इसने हाल ही में कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के कारण भारतीय यात्रियों पर अस्थायी रूप से रोक लगाई है। अगर हम बात करें न्यूजीलैंड की तो इसकी राजधानी है वेलिंगटन। वर्तमान में यहाँ पर प्रधानमंत्री है जेसिका अर्डन और इन्हीं के द्वारा जो भारतीय यात्री हैं उन पर रोक लगाई गई है। यानी कि भारतीय लोग जो न्यूजीलैंड में यात्री के रूप में जाते हैं उन पर रोक लगा दी है। कब से लेकर कब तक लगाई है? तो 11 Aprail से लेकर 28 Aprail तक रोक लगाई गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। साथ ही आप एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा जो क्वेश्चन Exam में पूछा गया था कि माओरी जाति किस देश की निवासी है। तो आपको याद रखना है जो माओरी जाति है ये न्यूजीलैंड देश की निवासी है। ये क्वेश्चन Exam में पूछा गया था और आपको याद रखना है कि न्यूजीलैंड की निवासी है माओरी जनजाति। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है, अंतर्राष्ट्रीय कंप्यूटर साइंस जर्नल पीअरजे के अकादमिक संपादक कौन नियुक्त हुए हैं? तो इनका नाम आप याद रखिएगा डॉक्टर खालिद रजा। भारत की एक यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है जामिया मिलिया इस्लामिया, तो इसी में प्रोफेसर है जिनका नाम है डॉक्टर खालिद रजा और इन्हें ही अंतर्राष्ट्रीय कंप्यूटर साइंस जर्नल पीअरजे के अकादमिक संपादक के रूप में नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, फोर्ब्स की ओर से जो रिपोर्ट जारी की गई है इसमें दुनिया में सबसे ज़्यादा अरबपतियों की सूची में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? यानी कि देश विश्व में ऐसा कौन से देश है जिनमें सबसे अधिक अरबपति हैं, तो इसकी सूची जारी की गई है और इसमें हमारा देश भारत तीसरे स्थान पर है। तो आपको याद रखना है कि सबसे ज़्यादा अरबपतियों की संख्या में हमारा देश भारत तीसरे स्थान पर है। अगर हम बात करें पहले स्थान पर कौन सा देश है तो पहले स्थान पर है अमेरिका, यानी कि सबसे अधिक अरबपति कहाँ पर है तो अमेरिका में है। दूसरे स्थान पर कौन सा देश है? दूसरे स्थान पर है चीन और तीसरे स्थान पर है हमारा देश भारत। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही एक सूची हमने कुछ दिनों पहले पढ़ी थी, ताकतवर सेना वाले देशों की सूची। तो हाल ही में जो सबसे ताकतवर सेना वाले देशों की सूची जारी हुई थी उसमें हमारा देश भारत था चौथे स्थान पर। ठीक है दोस्तों, यानी कि सबसे अधिक अरबपतियों की सूची में हमारा देश भारत तीसरे स्थान पर है और सबसे अधिक ताकतवर सेना वाले देश में हमारा देश भारत चौथे स्थान पर है। ठीक है दोस्तों, और उसमें जो है चीन पहले स्थान पर था, यानी कि विश्व की सबसे ताकतवर सेना किस देश की है तो चीन की है। दूसरे स्थान पर था अमेरिका, तीसरे पर था रूस और हमारा देश भारत था चौथे स्थान पर। और सबसे अधिक ताकतवर यानी कि सबसे अधिक अरबपतियों की सूची में भारत जो है तीसरे स्थान पर है। आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखने हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, किस देश के वैज्ञानिकों ने खास तरह के बैक्टीरियल एंजाइम का उपयोग करके ए ब्लड ग्रुप को यूनिवर्सल डोनर बना दिया है। जैसे कि आप जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का एक ब्लड ग्रुप होता है, तो उसी पर जो है वैज्ञानिकों ने, किस देश के वैज्ञानिकों ने, तो कनाडा। कनाडा एक देश है जिसके वैज्ञानिकों ने खास तरह के बैक्टीरियल एंजाइम का उपयोग करके ए ब्लड ग्रुप को यूनिवर्सल डोनर बना दिया है। ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा और आपको याद रखना है कि कनाडा के वैज्ञानिकों ने बैक्टीरियल एंजाइम का उपयोग करके ए ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति को यूनिवर्सल डोनर बना दिया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है, डीआरडीओ के द्वारा किस उद्योग को बढ़ावा देने के लिए निजी क्षेत्र की कंपनियों को मिसाइल सिस्टम विकसित करने की मंजूरी दे दी है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि भारत में एक संगठन है जिसका नाम है डीआरडीओ, और डीआरडीओ जो है भारत के सुरक्षा उपकरण होते हैं उन्हें बनाता है, यानी कि मिसाइलों का निर्माण और जो अलग सुरक्षा उपकरण होते हैं उनका निर्माण का कार्य करता है डीआरडीओ। लेकिन अब हाल ही में डीआरडीओ ने एक उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए जो योजना है उसके तहत निजी क्षेत्र की कंपनियों को भी मिसाइल सिस्टम विकसित करने की मंजूरी दे दी है, यानी कि अब जो है निजी कंपनियां भी भारत के लिए मिसाइल सिस्टम विकसित कर पाएगी। तो ये जो उद्योग है इसको क्या नाम दिया गया, तो इसका नाम है घरेलू रक्षा उद्योग। ये एक प्रकार की योजना है जिसके तहत निजी क्षेत्र की कंपनियां भी मिसाइल सिस्टम विकसित कर सकती हैं, आपको याद रखना है। अब यहाँ पर बात है डीआरडीओ की, तो इससे जुड़े तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको हमेशा याद रखने हैं। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में, 1958 में डीआरडीओ की स्थापना हुई थी। साथ ही आप याद रखिएगा कि भारत में डीआरडीओ की स्थापना हुई उन्नीस सौ अट्ठावन में और नासा की, अमेरिका में नासा की स्थापना हुई उन्नीस सौ अट्ठावन में। डीआरडीओ का मुख्यालय है भारत की राजधानी दिल्ली में और नासा का मुख्यालय है अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में। और डीआरडीओ के वर्तमान में प्रमुख कौन है? Doctor G Satish Reddy. Doctor G Satish Reddy DRDO के प्रमुख है। आपको ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने। उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना हुई, मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में, और डीआरडीओ के वर्तमान में प्रमुख कौन है? तो डॉक्टर जी सतीश रेड्डी प्रमुख है। आपको ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, डॉक्टर हरे कृष्णा मेहताब के द्वारा लिखी गई पुस्तक ओडिशा इतिहास। ठीक है दोस्तों, क्या नाम है? ओडिशा इतिहास के हिंदी अनुवाद का लोकार्पण किन के द्वारा किया गया है? तो डॉक्टर हरे कृष्णा मेहताब के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम था ओडिशा इतिहास। ये ओडिसी भाषा में यानी कि उड़िया भाषा में लिखी गई थी और इसी का हिंदी अनुवाद किया गया था किसके द्वारा? श्री शंकर लाल पुरोहित के द्वारा। आपको यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। सबसे पहला तो ये है कि डॉक्टर हरे कृष्णा मेहताब के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम है ओडिशा इतिहास। इसका हिंदी में अनुवाद किया है श्री शंकर लाल पुरोहित ने और हाल ही में इसका लोकार्पण किनके द्वारा किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में इस पुस्तक का लोकार्पण किया है जिसका नाम है ओडिशा इतिहास और इसका हिंदी अनुवाद का लोकार्पण किया गया है जिसका हिंदी में अनुवाद किया था श्री शंकर लाल पुरोहित ने और इस पुस्तक को लिखा है डॉक्टर हरे कृष्ण मेहताब ने। आपको ये सब इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने के ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी भारतीय महिला नौका चालक ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली महिला बन गई है? या कि यानी कि नौका चालन में, जो नौका चालन एक खेल होता है, एक प्रतिस्पर्धा होती है, किसमें? तो ओलंपिक में होती है, तो इसी में क्वालिफाई करने वाली पहली महिला बन गई है भारत की। इनका नाम आपको याद रखना है नेत्रा कुमानन। ये क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारतीय महिला ने नौका चालन में ओलंपिक में क्वालिफाई कर लिया है और ऐसा करने वाली वे भारत की पहली महिला बन गई हैं। तो नेत्रा कुमानन जो है इन्होंने भारतीय महिला बनी है पहली जिन्होंने कि नौका चालक में ओलंपिक में क्वालिफाई किया है। अब यहाँ पर बात है ओलंपिक की, तो इस वर्ष के ओलंपिक से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। ओलंपिक प्रत्येक चार वर्षों में होते हैं। ये होने वाले थे 2020 में, लेकिन कोरोना महामारी के कारण अब ये 2021 में होंगे। जुलाई 2021 में होने वाले हैं और कहाँ पर होंगे? तो 2021 के जो ओलंपिक है वो होंगे जापान की राजधानी टोक्यो में। और कल हमने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी पढ़ा था कि हाल ही में उत्तर कोरिया ने, उत्तर कोरिया देश ने ओलंपिक में जो 2021 का ओलंपिक है इसमें से अपना नाम वापस ले लिया है और ऐसा करने वाला वो पहला देश बना है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही बात करें आज के दिन से जुड़े हाईलाइट की, तो यमुना नदी, यमुना नदी को प्रदूषित करने पर दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति यानी कि डीपीसीसी ने औद्योगिक इकाइयों में लगे तेरह ट्रीटमेंट प्लांट पर बारह करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हाल ही में दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति ने औद्योगिक इकाइयों में यानी किस नदी को प्रदूषित करने पर औद्योगिक इकाइयों पर बारह पॉइंट जीरो पाँच करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है, तो यमुना नदी पर प्रदूषित करने पर लगाया गया है। किसके द्वारा? तो दिल्ली प्रदूषण नियंत्रण समिति के द्वारा। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। तो ये है आज के दिन से जुड़े Current Affair के कुछ Important Questions, साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है जिनको आपको नोट कर लेना है और इन्हें याद भी करना है। अब हम बात करें कल के हमारे टेस्ट की। कल के हमारे टेस्ट का पहला क्वेश्चन था, एक तरफ आपको कुछ प्रमुख पुस्तकों के नाम दिए गए थे और उनके सामने उनके लेखकों के नाम दिए गए थे। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा ऑप्शन गलत था। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ए ऑप्शन की, तो रेहला पुस्तक, रेहला पुस्तक इब्न बतूता के द्वारा ही लिखी गई थी। बात करें इब्न बतूता की, तो इससे जुड़े आपको कुछ Important Facts याद रखने जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है कि इब्न बतूता कहाँ का यात्री था, तो ये मोरक्को देश का यात्री था जो कि भारत आया था। पहला क्वेश्चन बनता है कि इब्न बतूता कहाँ का यात्री था, तो मोरक्को का यात्री था। दूसरा क्वेश्चन बनता है इब्न बतूता भारत कब आया था, तो सन तेरह सौ तैंतीस में।
1333 में, यानी कि तैंतीस, तेरह सौ तैंतीस में इब्न बतूता भारत आया था। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद पुस्तक है अकबरनामा। अकबरनामा अबुल फजल के द्वारा ही लिखी गई थी। अबुल फजल जो अकबर के नौ रत्नों में से एक था और इसी के द्वारा अकबरनामा जो पुस्तक है लिखी गई थी। बाबरनामा ये बाबर की आत्मकथा थी और इसे बाबर ने ही लिखा था। हुमायूं नामा जो है ये हुमायूं के द्वारा लिखी नहीं गई थी, बल्कि हुमायूं की बहन थी जिनका नाम था गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम के द्वारा, हुमायूं की जो बहन थी गुलबदन बेगम, इनके द्वारा हुमायूं नामा लिखी गई थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन गलत था वो था डी ऑप्शन, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी। और हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है? तो आप याद रखिएगा हुमायूं का जो मकबरा है वो है दिल्ली में। दिल्ली में स्थित है हुमायूं का मकबरा और अकबर का मकबरा है सिकंदरा में। आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखने हैं। तो ये था कल का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था और आप सभी ने इसका आंसर बिल्कुल सही दिया था। कल का हमारे क्वेश्चन नंबर दो था Current Affair से जुड़ा क्वेश्चन था, किस देश ने टोक्यो ओलंपिक से नाम वापस ले लिया है? तो अभी मैंने आपको बताया कि हाल ही में उत्तर कोरिया ने, जो उत्तरी कोरिया है, इसने टोक्यो ओलंपिक से अपना नाम वापस ले लिया है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। चलते हैं आज के टेस्ट पर और आज के टेस्ट का हमारा पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर आपको बताना है कि बंगाल का पहला गवर्नर क्या रॉबर्ट क्लाइव था, भारत का पहला गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग, भारत का पहला वाइसराय लॉर्ड कैनिंग या स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालचारी थे। आपको बताना है निम्न में से कौन सा ऑप्शन गलत है। ये सभी जो है ऑप्शन क्वेश्चन के रूप में एग्जाम में पूछे गए हैं और आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दो और Current Affair का क्वेश्चन है, फीफा के द्वारा किस देश के फुटबॉल महासंघ पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? ये क्वेश्चन हमने कल के वीडियो में पढ़ा था और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि हाल ही में फीफा के द्वारा किस देश के फुटबॉल महासंघ पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो आज के दोनों टेस्ट के क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। साथ ही वैसे भी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।